अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं कि उर्दू में दरख्वास्त कैसे लिखा जाता है, how to write application in Urdu, Urdu में application कैसे लिखते हैं। ये प्रॉब्लम ना लगभग हर स्टूडेंट्स के साथ, लगभग हर इंसान के साथ होती है। उनको बोल दिया जाता है ज़रा उर्दू में दरख्वास्त लिख कर दिखाइए, तो वो नहीं लिख पाते हैं। तो जो भी स्टूडेंट्स और जो भी लोग जिनको दरख्वास्त लिखना नहीं आता है उर्दू में और वो हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, समझ लीजिए ये आप लोग बिल्कुल सही जगह आ गए हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगी कि कैसे उर्दू में दरख्वास्त को लिखा जाता है, हंड्रेड परसेंट सही तरीका क्या है उर्दू में एप्लीकेशन लिखने का, बेस्ट ट्रिक और बेस्ट तरीके से मैं आप लोगों को बताऊँगी और हर एक एक चीज़ आप लोगों को माइंड में फिट होगी। और मैं गारंटी देती हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग खुद से भी दरख्वास्त लिख पाएंगे उर्दू में, ठीक है। और उन सभी स्टूडेंट्स के लिए ख़ास तौर से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि ये हर साल बोर्ड एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, पाँच नंबर का आता है एप्लीकेशन लिखना उर्दू में, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो ज़रा समझते हैं, इस बात से तो आप लोग क्लियर हो गया होगा कि एप्लीकेशन को ही उर्दू में बोलते हैं दरख्वास्त। जिस तरह आप लोग application हिंदी इंग्लिश में लिखते हैं, एप्लीकेशन पेपर, आवेदन पत्र, बिल्कुल उसी तरह उर्दू में क्या होता है, दरख्वास्त होता है। तो सबसे पहले अपने पेज के दाएं तरफ से स्टार्ट करना है आप लोगों को, राइट हैंड की तरफ से। मान लीजिए बोर्ड है आप लोगों का, कॉपी का पेज समझ लीजिए इसको, अपने पेज के दाएँ तरफ से स्टार्ट करना है। और हाँ, एक और बात, जितने भी लफ्ज़ों को मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ और उसको बॉक्स में डाल दी हूँ, वो सभी लफ्ज़, वो सभी सेंटेंस हर दरख्वास्त में होता है। भले ही आप छुट्टी के लिए दरख्वास्त लिख रहे हैं, एप्लीकेशन लिख रहे हो, फीस माफ़ी के लिए, नौकरी के लिए, जिस चीज़ के लिए भी लिख रहे हो, लेकिन ये जितने भी लफ्ज़ हैं ना ब्लैक कलर से जिसको मैं लिख दी हूँ, ये सभी लफ्ज़ हर एप्लीकेशन उर्दू के हर दरख्वास्त में होगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यही बेस्ट तरीका है, इसी से आप लोगों का पाँच नंबर मिलेगा, क्योंकि एग्जामिनर जो होता है ना, यही सबसे ज़्यादा देखता है, ठीक है। तो इसको आप लोगों को माइंड में फिट कर लेना है और इसको हर एक एक लफ्ज़ को आप लोगों को याद कर लेना है, ठीक है, तभी आप लोगों को पाँच नंबर मिलेगा और यही बेस्ट तरीका है लिखने का, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे लिखना है। तो दाएं तरफ से स्टार्ट करना है, बखिदमत जनाब, देखिए ब्लैक कलर से है ना, तो इसको आप लोगों को माइंड में हमेशा के लिए फिट कर लेना है कि शुरू में क्या लिखना है, बखिदमत जनाब, ठीक है। उसके बाद आप जिसके पास लिख रहे हैं उसका नाम लिखिए। मैं हेडमास्टर के पास लिखी हूँ तो हेडमास्टर साहब, आप लोग प्रिंसिपल साहब के पास लिखेंगे तो लिख दीजिए प्रिंसिपल साहब, PM, CM, DM, personal secretary, जिसके पास लिखना है उसके पास लिख दीजिए, उसका नाम लिख देना है। उसके बाद हेडमास्टर साहब जिस कॉलेज के हेडमास्टर हैं उसका नाम लिखना है, जैसे कि मैं लिख दी हूँ गवर्नमेंट कॉलेज। और यहाँ पर आप लोगों को ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप रियल में किसी हेडमास्टर के पास एप्लीकेशन लिख रहे हैं, दरख्वास्त लिख रहे हैं उर्दू में, तो वहाँ पर उस स्कूल या फिर कॉलेज का नाम लिख दीजिएगा। लेकिन अगर आप लोग एग्ज़ाम में बैठकर एप्लीकेशन लिख रहे हैं, एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो वहाँ पर आप लोग कॉलेज या फिर स्कूल का नाम नहीं लिखना है आप लोगों को, वहाँ पर सिर्फ आप लोग लिखेंगे गवर्नमेंट कॉलेज, ठीक है। शहर का नाम लिख दीजिएगा, तो अगर आप लोग रियल में लिख रहे हैं किसी के पास, हेडमास्टर के पास, तो शहर का नाम दे दीजिएगा, लेकिन अगर आप लोग एग्ज़ाम में बैठ कर एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो अलिफ बे जीम लिख दीजिएगा, क्योंकि नाम लिखना अलाउ नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद से आता है मौजू, ये भी हर एप्लीकेशन के, उर्दू के हर दरख्वास्त में होता है, ठीक है। तो मौजू यानी कि टॉपिक, किस टॉपिक पर आप लोग ये दरख्वास्त एप्लीकेशन लिख रहे हैं, किस चीज़ के लिए। तो मैं क्या लिखी हूँ, स्कूल के फ़ीस माफ़ी से ताल्लुक़, से ताल्लुक़ लगाना ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप छुट्टी के लिए लिख रहे हैं तो छुट्टी से ताल्लुक़, नौकरी के लिए नौकरी से ताल्लुक़, यहाँ पर टॉपिक लिखना है कि आप किस चीज़ के लिए एप्लीकेशन लिख रहे हैं, ठीक है। से ताल्लुक़ लिखना ज़रूरी है, ठीक है। मौजू हो गया। अब उसके बाद लिखना है जनाब आली, ये लिखना ज़रूरी है। देखिए जनाब आली इसी तरह लिखना है, ठीक है। उसके बाद आगे है नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि, ये भी हर दरख्वास्त में रहेगा उर्दू के, चाहे मौजू कोई भी हो, फ़ीस माफ़ी के लिए, नौकरी के लिए, छुट्टी के लिए, कोई भी टॉक टॉपिक पर आप दरख्वास्त क्यों ना लिख रहे हो, ये हमेशा हर दरख्वास्त में रहेगा, नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि। और उसके बाद आप लोगों को रीज़न लिखना है कि क्यों आप फ़ीस माफ़ी चाहते हैं। मैं हेडमास्टर को फ़ीस नहीं दे पाई, उसके लिए मैं फ़ीस माफ़ी मांग रही हूँ कि छोड़ दीजिए, रहने दीजिए, अब फ़ीस नहीं दे पाऊँगी मैं, ठीक है। तो वो मैं क्यों फ़ीस नहीं दे पाई अपने हेडमास्टर को, रीज़न लिखना है यहाँ पर, कारण क्यों, ठीक है। अगर आप लोगों का मौजू मान लीजिए छुट्टी है, छुट्टी से ताल्लुक़, तो आप लोग यहाँ पर लिखेंगे कि आप क्यों छुट्टी लिए, ठीक है, क्या कारण है, क्यों आप एब्सेंट थे स्कूल से, ठीक है। यहाँ पर रीज़न लिखना होता है। नौकरी, यहाँ पर मान लीजिए नौकरी से ताल्लुक़ है तो नौकरी आप क्यों लेना चाहते हैं, यहाँ पर आप लोग लिखेंगे रीज़न। तो जैसे कि मान लीजिए फ़ीस माफ़ी के लिए मैं लिखी हूँ, तो देखिए क्या लिखी हूँ, इसमें रीज़न क्या लिखी हूँ मैं, आपके स्कूल में दसवीं क्लास का तालिब इल्म हूँ, मतलब मैं बताई हूँ कि हेडमास्टर साहब के स्कूल का मैं दसवीं क्लास का क्या हूँ, स्टूडेंट हूँ, टेंथ क्लास का। मेरे वालिद प्राइवेट फॉर्म में मुलाजिम है, वो प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं। हम लोग पांच भाई बहन हैं। वालिद की कलील आमदनी हम भाई बहन की तालीम में रुकावट डालती है। कुछ दिनों से मेरे वालिद बीमार हो गए हैं, जिसके वजह से वह स्कूल फ़ीस नहीं दे पाए हैं। देखिए मैं यहाँ पर रीज़न बता दी हूँ ना कि कुछ दिनों से मेरे वालिद क्या है, बीमार हो गए हैं, जिसकी वजह से वो फ़ीस नहीं दे पाए हैं, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, लिहाजा आपसे पुरखुलूस गुजारिश है कि ये भी हर दरख्वास्त में रहेगा। अब उसके बाद आप लोगों को ये लिखना है कि मेरी माहाना स्कूल फ़ीस माफ़ करने की ज़हमत करें, मतलब यहाँ पर लास्ट में आप लोगों को फ़ीस माफ़ी के लिए दरख्वास्त करनी है, मेरी माहाना स्कूल फ़ीस माफ़ करने की ज़हमत करें। और उसके बाद से आप लोगों को लिखना है इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रगुज़ार रहूँगा, ठीक है। तो ये हो गया, ये भी हर एप्लीकेशन में रहेगा। और उसके बाद से आप लोगों के ठीक पेज के बाएं तरफ यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर लिखना है आपका फरमान बरदार, ठीक है। और यहाँ पर अपना नाम लिख दीजिए। अगर आप लोग रियल में किसी हेडमास्टर के पास एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो यहाँ पर अपना नाम लिख दीजिएगा, क्लास रोल नंबर लिख दीजिएगा। लेकिन अगर आप लोग एग्ज़ाम में बैठकर दरख्वास्त लिख रहे हैं उर्दू में तो वहाँ पर अपना नाम के जगह अलिफ बेजिम लिख दीजिएगा, क्लास के जगह A B C D, roll number के जगह एक्स वाई जेड, नाम नहीं लिखना है, अलाउ नहीं होता है। और उसके बाद से ठीक इसी के दाएं तरफ आप लोग डेट लिख देना है, ठीक है। जैसे कि मैं लिख दी हूँ उनतीस दस दो हज़ार तीन, ठीक है। तो आप कोई भी लिख सकते हैं, अगर एग्जाम में बैठ कर लिख रहे हैं कोई भी डेट लिख सकते हैं। लेकिन अगर आप रियल में किसी हेडमास्टर के पास खत लिख रहे, सॉरी एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो समझ जाइए आप लोग जिस तारीख को लिख रहे हैं ना उसी तारीख, वो तारीख, वो डेट लिख देना है आप लोगों को यहाँ पर, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का एप्लीकेशन लिखने का बेस्ट तरीका। यही, ये जितने भी मैं ब्लैक कलर से लिखी हूँ ना, यही आप लोगों का बेस्ट तरीका है, ये हर एप्लीकेशन में रहेगा, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गई बात। इन सभी लफ्ज़ों को आप लोग माइंड में फिट कर लेना है और इसको याद कर लेना है। देख लीजिए इसको आराम से और स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो Like Share तो बनता है। वीडियोस को Like कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिए अपने पड़ोसियों के पास और अपने दोस्तों के पास। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।